प्रयाग राज में शिक्षक भर्ती को लेकर आज छात्रों ने जमकर धरना प्रदर्शन किया। प्रदर्शन किया और कहा कि अगर हम लोगों की नियुक्ति नहीं की जाती है तो हम लोगों सरकों पर उतर कर विरोध प्रदर्शन करने को बाध्य होंगे और उसकी पूरी जिम्मेदारी शिक्षा निदेशाले के अधिकारियों की होगी। कि हम लोगों को गोल गोल ना घुमाया जाए तो कि रिवाइज रिजल्ट आए इतना दिन हो गया है तो जल से जल हमारी प्रॉसेस कंप्लीड की जाए। हम लोगों को हमारे स्कोल में भेजा जाए मैं आपके माध्यम से मानने योगी आदित नाजित से निवेधन करना चाहूंगा कि हम लोग जूनियारेड़ के कंडिडेट है मांसिक रूप से प्रताडित है हम लोगों के मामले को संग्यान मेले और जल्द से जल्द हमारी वेकें लेकिन यहां पर जो अधिकारी हैं अधिकारियों की लापर वाही की वज़ा से भरती आज फसी हुई है क्योंकि जब इसका बिग्यापन जा रही हो गादा बिग्यापन में भी किवल यह था कि आप परिछा करही इसके पहले जो इसमें होता था वाइश्कूल के मैनेजरों को दारा होता था लेकिन मानी मुख्यमंतरी जी के द्रिंट संकल्प के द्वारा यह जो है पहली बार भरती आई जब इसका एक्जाम होता है तो इक्जाम में भी धांदली हुई जो भी हुआ उसके बाद पुनर मुल्यांकन के बाद यह लोग हम लोगों से लगातार बोल दिन का आमराण अंसन भी किये थे दरना प्रदसन अनुवरत भी किये लेकिन उसका कोई भी वह नहीं था डिरेक्टर बेसिक का कि आप लोगी भरती प्रक्रट के नौंबर तक हो जाएगी उसके बास से हम लोग लगातार अनुसासित डंग से यहां पे दरना प्रदसन कर र जब आखरी स्टेज यहां से पूरा आज हम लोग आये थे दरना प्रदसन कि यह प्रसासन भी आई थी आज काफी जादे मात्रे में तो हम लोग हाला कि अधिकारी आज उपस्ती तेने क्योंकि आज गुरु नाना साहद जो जैनती है उसमें गजटेट हालीडे है जो भी हा गुरु गोविन शिक जैनती तो अधिकारियों से बात हो नहीं पाई इसलिए हम लोग अभी जो है अभी अभी अपनी इस दरना प्रदसन को समाप्त करेंगे आगे जैसे ही अधिकारियों से बात होगी और जिस हिसाफ से उनका इंपुट या वो जो भी आएगा उसके करेंगे